बेसिकली कर्जन का पीरियड इस तरह का था कि कर्जन हर चीज़ पर सरकार का नियंत्रण चाहता था। कर्जन की स्थिति मोरलेस एक डिक्टेटर की थी। कर्जन अपने आप को मिक्सचर पाता था, डलहौजी का भी, कॉर्नवालिस का भी और वेलेजली का भी। कर्जन चाहता था कि उसे याद रखा जाए इतिहास में, जो काम कॉर्नवालिस ने किए, जो काम वेलेजली ने किए, जो काम हेस्टिंग्स ने किए और जो काम डलहौजी ने किए। तो कर्जन की जो नीतियाँ हैं, इनमें चारों की नीतियाँ आपको रिफ्लेक्ट होंगी। प्रेस पर कंट्रोल के लिए कर्जन ने 1908 में एक न्यूज़पेपर एक्ट बनवाया। बेसिकली वो न्यूज़पेपर एक्ट कांग्रेस को कंट्रोल करने के लिए था। कांग्रेस में 1905 से ही जो डिसअफेक्शन था वो साफ साफ दिखने लगा था। जब मैं आपको कांग्रेस का इतिहास पढ़ाऊँगा अठारह से लेकर के और उन्नीस तक का तो कांग्रेस में ये समय गुटबाजी का था। इस समय में दो अलग अलग धड़े बन गए थे, जो अंग्रेज़ों के विरुद्ध चल रहे कांग्रेस की नीतियों में किस तरह का रणनीति अपनाई जाए इस बात पे था कि भाई उनके खिलाफ जो है वो केवल जो पिछली नीति है वही जारी रखी जाए या कुछ आक्रामक पॉलिसी अपनाई जाए। तो मूलतः यह 1905, 1906 और 1907 तो साथ में तो कांग्रेस की स्थिति जैसी हुई आप जानी गए, सूरत की फूट जिसे कहते हैं। तो कांग्रेस के जो गरम दल था, जो कांग्रेस का गरम धड़ा था, और कुछ बहुत सारे उस समय तक ऐसे रेडिकल क्रांतिकारी संगठन आ गए थे जो कि प्रेस की स्वतंत्रता का उपयोग कर रहे थे। और कांग्रेस के भी देखिए उस जमाने में कांग्रेस का कोई ऐसा नहीं होता था कि जो मीटिंग हुई उनके पूरे मिनट बन के जो है और फिर वो सब जगह सर्कुलेट हुए और सभी लोगों ने उसे देख लिया। कांग्रेस की जो भी नीतियाँ हुआ करती थी, जो भी बहस मुआवजे हुआ करते थे, जो भी कांग्रेस के सेशन में निर्णय लिए जाते थे, देखिए अब तक कांग्रेस की केवल कांग्रेस के सेशन तक ही सीमित नहीं रहा था। अब कांग्रेस की वर्किंग कमेटी बन चुकी थी, कांग्रेस की बहुत सारी अन्य बॉडीज बन चुकी थी। जैसे किसी भी पॉलिटिकल पार्टी की बहुत सारी विंग होती हैं, युवा ब्रिगेड, यूथ विंग, इस तरह के कांग्रेस के अनुषंगक संगठन बन चुके थे। तो उनके बारे में प्रेस में ही छपता था। और मोरलेस मैंने पिछली मीटिंग में बताया भी था कि कांग्रेस के कम से कम आधे से ज़्यादा लीडर मोर और लेस ऐसे थे जो कि खुद में पत्रकार थे। तो जब वो अपनी बैठक कर रहे हैं तो उसे तो खूब निकालेंगे ही निकालेंगे। तो इस सबको कंट्रोल करने के लिए कर्जन ने न्यूज़पेपर एक्ट लागू किया। और न्यूज़पेपर एक्ट में कुछ ऐसे प्रावधान किए गए जो कि ज़्यादा सख्त थे। सख्त क्या थे? न्यूज़पेपर को कंट्रोल करने के लिए थे। पहला इसका प्रावधान था जो मैंने आपको बताया ही था लास्ट टाइम कि अब डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या उसके किसी अधीनस्थ मजिस्ट्रेट, एसडीएम या एडीएम या नायब तहसीलदार, कोई भी, उसको ये अधिकार दिया गया था कि अब वो प्रिंटिंग प्रेस को जब्त कर सकता था और उससे भी ज़्यादा आगे चल के कि जो प्रेस का मालिक है या पब्लिशर है, उसकी जो प्रॉपर्टी है जो न्यूज़पेपर में यूटिलाइज हो रही है, उसे भी जब्त कर सकता था। जो स्टेट गवर्नमेंट थी, यानी कि जो लोकल गवर्नमेंट थी, यानी जो प्रेसिडेंसीज की गवर्नमेंट थी, या जो प्रोविंसेस थे, जो सूबे थे, सात सूबे थे ब्रिटिश प्रांत जिन्हें कहा जाता था, उनमें जो गवर्नमेंट थी, यानी स्टेट गवर्नमेंट कह सकते हैं आज की तर्ज पे, उन्हें यह अधिकार दे दिया गया था कि वो जो भी प्रिंटर है पब्लिशर है उसके खिलाफ आपराधिक कार्रवाई कर सकें, मतलब पीनल एक्शन। मतलब आपने ये छापा है अतः आपको इस धारा में भी बुक किया जाता है। और उन्हें यह भी एम्पावर किया गया कि वो जो भी डिक्लेरेशन प्रिंटर या पब्लिशर ने की है उसे एनुलीफाई कर सकें। एनुलिफिकेशन का क्या मतलब होता है, आप में से कोई बताएगा? एनीवन?
सर किसका?
बताओ, देख के बताओ, नहीं तो डिक्शनरी में देखना।
सर किसका, किस वर्ड का?
Annullification, A double N U L, annullify.
देख लो नहीं, इसके चैप्टर के एंड में मैं ही बता दूँगा। चलो, तीसरा उसमें यह अधिकार था कि न्यूज़पेपर्स सरकार के किसी भी आदेश के खिलाफ आदेश के मिलने की तिथि से जिस देश में उन्हें आदेश रिसीव हो रहा है, उससे पंद्रह दिन के भीतर, जैसे मान लीजिए कि गवर्नमेंट ने 22 दिसंबर को आदेश किया और उन्हें 26 दिसंबर को तामील हुआ, मिला तो 15 दिन 26 से 15 दिन का मतलब ये हो गया सीधे सीधे 10 तारीख 10 जनवरी तक। जिस दिन तामील होता है वो तामीली की डेट में गिना जाता है। तो उस दिन 10 जनवरी तक उन्हें हाई कोर्ट में अपील करने का अधिकार है। और इस अधिनियम के अधीन सरकार ने ऐसा कहा जाता है लगभग दसियों प्रेस कॉन्फिस्केट कर ली। कॉन्फिस्केट का मतलब होता है जब्त कर ली, कार्रवाई कर दी, यानी कि वो अपने न्यूज़पेपर को नहीं निकाल सकते। और दो साल बाद ही सरकार ने 1908 के इस अधिनियम में और कड़े प्रावधान कर दिए। हम आप ताज्जुब करेंगे कि कड़े प्रावधान किस तरह के थे कि उन्होंने ये किया कि जो 1878 का लिटन का वर्नाकुलर Press एक्ट था, उसी की बहुत सारी धाराओं में को उठा करके इंडियन Press एक्ट बना दिया और उन धाराओं में Press एक्ट बनाने के साथ साथ उन धाराओं में उनकी कठिनता का स्तर और बढ़ा दिया गया। अब ये था कि रजिस्ट्रेशन तो कंपलसरी पहले ही कर दिया गया था, रजिस्ट्रेशन तो बहुत पहले ही कंपलसरी था रजिस्ट्रेशन एक्ट के मुताबिक, जो मैंने पिछली बार बताया था अठारह सौ सड़सठ का जो रजिस्ट्रेशन एक्ट है। अब ये प्रावधान और कर दिया गया कि रजिस्ट्रेशन के टाइम पर जो व्यक्ति प्रेस चलाना चाहता है वो एक सिक्योरिटी जमा करेगा। अब आप देखेंगे कि बहुत सारे गवर्नमेंट की आज की पॉलिसियों में भी अगर आप कहीं कुछ करना चाहते हैं तो उसमें पूछा जाता है भाई इसमें सिक्योरिटी जमा हो, मतलब कि इतना पैसा आप बैंक गारंटी के रूप में, बैंक गारंटी क्या होती है? बैंक गारंटी ये होती है कि मान लीजिए आप आज जो है ये कहें कि साहब मैं जो हूँ सड़क का ठेका लूँगा, यहाँ से लेकर वहाँ तक सड़क बनवाऊँगा, तो उसमें दो तरह की सिक्योरिटी होती है। आज की डेट में बता रहा हूँ, आज भी ये प्रचलित है चीजें समाज में और व्यवस्था में, समाज में क्या व्यवस्था में प्रचलित है।
ऐसा समझिए इसे कि जैसे आपने कहा कि साहब मैं ठेका लूँगा तो आप जब उस ठेकेदारी के लिए अप्लाई करेंगे, ठेका, ठेकेदारी का अप्लाई करेंगे तो आपको ठेका लेने का लाइसेंस मिल जाएगा। उसकी अलग प्रक्रिया है। जब आप ठेकेदार के रूप में पंजीकृत हो जाएँगे तो आपको मान लीजिए कि सरकार को 50 किलोमीटर की सड़क बनवानी है तो सड़क बनवाने के लिए सरकार निविदा आमंत्रित करेगी, यानी टेंडर इनवाइट करेगी कि जिनके पास बुलडोजर मौजूद हो, जिनके पास जो है वो जेसीबी मशीन मौजूद हो, जिनके पास ये सब चीज़ें मौजूद हो, वो उनसे निविदाएँ आमंत्रित की जाती हैं। उसमें शर्तें लिखी होती हैं निविदा की। तो एक अर्नेस्ट मनी होती है, वो आपको निविदा खरीदते वक्त ही जमा करनी पड़ती है, फॉर्म खरीदते वक्त। आज की डेट में वो फॉर्म इंटरनेट से डाउनलोड किया जाता है, लेकिन वो डाउनलोड होने के बाद फिल ही तब होगा जब आप उसमें अर्नेस्ट मनी डिपॉजिट इंटरनेट के थ्रू या बैंक के थ्रू जमा कर देंगे। उसके बाद जब आप अर्नेस्ट मनी जमा कर देंगे, अर्नेस्ट मनी इस बात की है कि आप कहीं मज़ाक तो नहीं कर रहे संस्था के साथ, तो वैसे ही भर दिया और उसके बाद जो है वो फिर गायब हो गए मज़ा लेने के लिए। तो खैर, उसके बाद आपको सिक्योरिटी जमा करनी पड़ती है। मान लीजिए वो टेंडर दो करोड़ रुपए का है, तो ये कहा जा सकता है आपसे कि आप 20 लाख रुपए की सिक्योरिटी जमा करिए। सिक्योरिटी का मतलब यह है कि आपको 20 लाख रुपए का बैंक ड्राफ्ट बनवाना पड़ेगा पीडब्ल्यूडी के फेवर में, और वो बैंक ड्राफ्ट आप पीडब्ल्यूडी ऑफ़िस में जमा करेंगे, जिसे बीजी कहते हैं, बैंक गारंटी। यानी कि अगर आपने काम नहीं किया ढंग से, तो वो जो 20 लाख रुपए हैं वो आपके गवर्नमेंट जब्त कर लेगी। आप अगर मान लो कल को सामान लेके भाग गए, आपने आधी सड़क बनाई आधी नहीं बनाई, आपने कह दिया जी मैं नहीं बना पा रहा, मेरी तो लेबर भाग गई, या आप खुद ही फरार हो गए, तो वो ली जाती है सिक्योरिटी। मैंने बहुत आसान शब्दों में आज की परिस्थितियों में जो सिक्योरिटी है वही आपको समझाई है। तो अब 1910 में चलते हैं, तो गवर्नमेंट ने ये कहा कि अगर रजिस्ट्रेशन कराना है तो हाँ करा लो, बहुत बढ़िया बात है, कराओ, चलाओ खूब प्रेस, लेकिन सिक्योरिटी जमा करो पांच सौ रुपये कम से कम और दो हजार रुपये ज्यादा से ज्यादा सिक्योरिटी की लिमिट। अब 1910 में किसी व्यक्ति से डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट अगर ये कहता है कि पंद्रह सौ रुपये सिक्योरिटी जमा करो, यानी पंद्रह सौ रुपये की हुंडी जमा करो या बैंक ड्राफ्ट, सिक्योरिटी भी कई तरह से परिभाषित होती है, उसमें हुंडी भी जमा हो सकती है, उसमें जो है वो बैंक गारंटी भी जमा हो सकती है, कुछ जगह कैश का भी प्रावधान था कि इतना कैश डिपॉजिट करिए।
तो इसमें प्रावधान ये किया गया कि दो हज़ार रुपए, जो कि 1910 में किसी भी व्यक्ति के लिए जिसे प्रेस चलानी है, एक बड़ा काम था। भाई दो हज़ार रुपए जमा करना बड़ी चीज़ है। जिस जमाने में लोगों को तनख्वाह ही पाँच रुपया मिला करती थी, उस जमाने में पंद्रह सौ रुपये सिक्योरिटी जमा करके प्रेस क्यों चलाएगा कोई? और उसमें भी उस सिक्योरिटी को जब्त कर लिया जाएगा अगर आपने कुछ अंट लिखा तो। अब अंट शंट लिखने की परिभाषा कौन तय करेगा? ये सरकार तय करेगी। और एक बार अगर आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया और दोबारा आपने रजिस्ट्रेशन अप्लाई किया तो उन्होंने कहा अब सिक्योरिटी कम से कम एक हज़ार रुपये होगी और अधिक से अधिक दस हज़ार होगी। मतलब आप पहले एक बार ऑफेंस कर चुके हैं, आप कुछ अनाप शनाप लिख चुके हैं जो सरकार को पसंद नहीं आया, जिससे कि आपको, सरकार को लगा कि उसकी छवि खराब हो रही है। तो अब उन्होंने कहा कि अब आप दस हज़ार रुपये जमा करिए या नौ हज़ार रुपये जमा करिए। अधिक से अधिक का मतलब यह है कि दस हज़ार से ऊपर नहीं जाएगी, लेकिन दस हज़ार से नीचे तो रह सकती है। अब अगर किसी को कोई शिकायत है तो शिकायत होने की स्थिति में हाई कोर्ट के स्पेशल ट्रिब्यूनल में आप अपील कर सकते हैं। ट्रिब्यूनल वो संस्था होती है प्राय जो हाई कोर्ट से पहले तय होती है। अगर आपको किसी भी चीज़ से शिकायत है तो आप हाई कोर्ट से पहले अगर कहीं अपील कर सकते हैं, वो ट्रिब्यूनल है। और अगर ट्रिब्यूनल में उसके सुनने का प्रावधान है तो प्राय हाई कोर्ट उस अपील को सुनता नहीं है और कह देता है कि एक ऑल्टरनेट रेमेडी मौजूद है, यानी आपके एक वैकल्पिक व्यवस्था मौजूद है ट्रिब्यूनल, वहाँ जाइए अगर आपको शिकायत है तो। और ये भी प्रावधान किया गया कि दो कॉपियाँ प्रतिदिन या जिस दिन अखबार निकलता है उस दिन सरकार को फ्री में भेजी जाएँगी। और अगर उस न्यूज़पेपर को आप एक्सपोर्ट करना चाह रहे हैं या कुछ इंपोर्ट करना चाह रहे हैं तो अब कस्टम ऑफिसर को भी अधिकार दे दिए सरकार ने कि वो उन अधिकारों, उन अखबारों को अगर कुछ ऑब्जेक्शनेबल है तो जब्त कर सकता।
ऐसा माना जाता है कि इस एक्ट से लगभग एक हज़ार प्रिंटिंग प्रेस हिंदुस्तान में बंद हो गई। उनके खिलाफ कार्रवाई की गई, जिसमें से 700 से अधिक सिक्योरिटी जो प्रिंटिंग प्रेस थी, उनसे सिक्योरिटी डिमांड की गई कि आप कुछ गड़बड़ लिख रहे हैं, लाइए नौ हज़ार रुपए की सिक्योरिटी। और सिक्योरिटी नहीं लाते तो आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल रजिस्ट्रेशन कैंसिल तो आपका पेपर अवैध तो जब्त कर लिया जाएगा। ये स्थिति 1910 से लेकर 1920 तक लगातार बनी रही। 1914 में प्रथम विश्व युद्ध के समय में डिफेंस ऑफ़ इंडिया एक्ट लागू किया गया और उसमें बोलने की स्वतंत्रता पर बहुत कुछ प्रतिबंध लगा दिया गया। मालूम पड़ा कि सरकार बहुत सारे संसाधनों को जब इकट्ठा करती है युद्ध के लिए तो आपने उनकी आलोचना शुरू कर दी, आपने पब्लिक को भड़काना शुरू कर दिया, इसलिए डिफेंस ऑफ़ इंडिया एक्ट लागू किया गया। और उस एक्ट में यह प्रावधान था कि अगर कोई व्यक्ति विधि द्वारा स्थापित इस सत्ता को चुनौती देगा या सत्ता के खिलाफ कोई काम करेगा तो देखो एक चीज़ जान लो, इस तरह के जो ऑफेंसेज हैं, उनमें सजाएँ बहुत ज़्यादा हैं। उनमें सीधे सीधे आजीवन कारावास की सजा है और ऐसे ऑफेंसेज में प्राय बेल नहीं मिलती है, सालों बेल नहीं मिलती। खैर, हम प्रेस का इतिहास पढ़ रहे हैं। अब आगे 1920 19 में जब प्रथम विश्व युद्ध खत्म हो गया नवंबर 1919 में तो 1919 में जब खत्म होने के बाद 1921 में सरकार ने मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म में के बाद, यानी 1919 में मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म आए 1909 में मार्ले मिंटो और उसके बाद 1919 में मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड। ये जितने भी रिफॉर्म है, ये जो गवर्नर जनरल होता था यहाँ वायसराय और जो सेक्रेटरी ऑफ़ स्टेट होता था, इंग्लैंड में जो बैठता था, दोनों के नाम के आधे आधे हिस्से से बनाए जाते थे। तो एक प्रेस कमेटी बनाई गई 1921 में, जो प्रेस कमेटी या कमीशन बना, इसकी हेडिंग, इसकी चेयरमैनशिप जो है, उस जमाने के बहुत मशहूर वकील थे सर तेज बहादुर सप्रू, टीबी सप्रू। जो लोग इलाहाबाद में रहे होंगे उन्हें मालूम होगा, इलाहाबाद में आज भी जो वहाँ का डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है उसका नाम डीबी सप्रू हॉस्पिटल ही है, वहीं वकालत करते थे।
कोई रहा तुम में से इलाहाबाद?
No sir.
कोई आवाज़ नहीं आ रही। है?
No sir.
वहाँ के डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल का नाम आज भी टीबी सप्रू हॉस्पिटल है।
सर टीबी सप्रू का बर्थ प्लेस अलीगढ़ ही तो है।
हम्म हम्म। तेज बहादुर सप्रू का यही है। आए दो तीन चार क्लासेज में मैं आपको जो फ्रीडम फाइटर्स रहे हैं या जो लॉयर्स रहे हैं या जो बड़े समाज सेवी रहे हैं, इनके बारे में भी कुछ कुछ बताऊँगा। मुझे लग रहा है उसमें कम से कम पाँच छह क्लासेज चाहिए। जो जैसे जो वेल नोन है, उनके बारे में तो हर व्यक्ति जानता है, लेकिन बहुत सारे ऐसे हैं जिनके बारे में लोग जानते नहीं है। ये भी आपको बताऊँगा। खैर,
हाँ सर उसमें चल
और हैं, बोलो।
रहा है इस समय।
क्या कह रहे हो?
सर जिनके बारे में मैं जो क्रांतिकारी है जो हमारे वो उनकी जानकारी है सर उनके क्वेश्चन तो आते ही हैं लेकिन सर न्यू नाम निकल के बहुत आ रहे हैं इस समय। सर न्यूज़ में ही चलता है सुबह ऑल इंडिया रेडियो पर कार्यक्रम।
आवाज़ कट गई तुम्हारी, क्या कह रहे हो?
हाँ सर जो न्यू जो हमारे नए सर नाम आप बता रहे थे हम जानते नहीं जो क्रांतिकारी रहे हैं थोड़े जिनके नाम ज़्यादा फ़ेमस नहीं है सर उनका क्वेश्चन आ रहे हैं सर इस समय।
हाँ पूछे जाते होंगे। पहले भी पूछे जाते थे। क्या टीवी सप्रू की रिकमेंडेशन पर गवर्नमेंट ने 1908 और 1910 के जो नोटोरियस Press एक्ट थे मतलब कुख्यात, इन्हें वापस ले लिया। Sir Tej Bahadur Sapru basically viceroy की जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल थी ना, उसके लॉ मेंबर थे। इन्हीं की अध्यक्षता में बनाई गई थी। तो अगर सप्रू कमेटी आए तो उसे प्रेस से ही जोड़ना। ऐसी छोटी छोटी कमेटियों के नाम आते हैं एग्ज़ाम में। जैसे कर्जन के पीरियड में भी चार पाँच कमेटी बनी थी, ये सब याद होने चाहिए। ऐसी बीस पच्चीस कमेटियाँ हैं। समय समय पर मैं हर एक को बताता रहूँगा आपको। अब 1931 में जब गांधी जी ने 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन छेड़ा तो उस सविनय अवज्ञा आंदोलन का मतलब ही ये था, नॉन कॉपरेशन और सविनय अवज्ञा दोनों अलग अलग चीजें हैं। नॉन कॉपरेशन में तो ये था कि भाई सरकार अगर कोई काम कर रही है तो हम कोऑपरेट ना करें। कैसे? मान लो सरकार ने कोई स्कूल खोला और हम उसमें विद्यार्थी हैं, तो हम पढ़ाने ना जाएँ, पढ़ने ना जाएँ, और जो भी चीजें सरकार हमसे अपेक्षा कर रही है कि भाई इस काम को कर दो, हम उस काम को ना करें, कोऑपरेट ना करें सरकार के साथ। कोऑपरेशन का कोई एक फील्ड तो होता नहीं है, कोऑपरेशन के तो बहुत सारे फील्ड होते हैं। मान लीजिए सरकार ने कहा कि भाई हमें रेलवे की लाइन बिछाने के लिए मजदूर चाहिए इस गाँव से, तो बोले वो हम नहीं जाएँगे तुम्हारी रेलवे लाइन के लिए, हम तो दूसरे खेत में काम कर लेंगे। सरकार ने कहा कि सड़क बनाने के लिए मजदूर चाहिए, या आपकी सेवाओं की आवश्यकता है, तो आप उन्हें कॉपरेट न करें। सिविल डिसोबीडियंस जो था 1930 का सविनय अवज्ञा, वो इससे बड़ी कैटेगरी थी। बड़ी कैटेगरी ये थी कि सरकार के ऐसे कानून जिनसे कि इंसान के मौलिक अधिकारों का उल्लंघन होता है और उसके राइट टू लिव का उल्लंघन होता है, जीवन जीने का अधिकार का उल्लंघन होता है, उसे ना मानना। गांधी जी ने ये नहीं कहा कभी के जो है वो साहब जो है वो क्या कहते हैं, किसी भी कानून को नहीं मानूँगा मैं। सविनय अवज्ञा का ये मतलब नहीं है ऐसा मैं तो किसी भी कानून को नहीं मानूँगा, मैं तो मर्डर कर डालूँगा, मैं तो डकैती डाल दूँगा। नो, केवल वो कानून जो सीधे सीधे नाइंसाफी करते हैं, सीधे सीधे इनजस्टिस करते हैं और सरकार के द्वारा लागू है, मैं उन्हें नहीं मानूं। या ऐसी कोई आज्ञा जिससे मुझे लगता हो कि भाई ये तो सीधे सीधे नाइंसाफी करने के लिए है, जैसे कि किसी फोर्स की टुकड़ी को ये आदेश दे दिया जाए कि तुम जो सामने मेले में भीड़ है इस पर गोलीबारी कर दो, तो ये नहीं मानी जाएगी। तो गांधी जी ने ऐसी आज्ञा मानने से मना किया। जैसे नमक, उन्होंने कहा भाई नमक तो इंसान को जीवन जीने के लिए जरूरी है और उस पर कर नहीं लगाया जा सकता, उस पर टैक्स नहीं लगाया जा सकता, क्योंकि वो गरीब से गरीब आदमी भी यूज करता है।
और वो नेचुरल तरीके से हमें प्राप्त होता है, कोई प्रोसेस्ड नहीं है उसका तरीका। वो तो नेचुरल तरीके से समुद्र के पानी को सुखा के उस जमाने बनाया जाता था। तो गांधी जी का ये कहना था कि भाई, ये जो कानून है, नमक कानून, मैं इसे नहीं मानूँगा। जो गलत बात है, उसे नहीं मानूँगा। आज़ादी के बाद से लेके अब तक गलत कानूनों का हमेशा विरोध होता रहा है। कोई नई चीज़ नहीं है। और वो क्या थी? सविनय अवज्ञा था। सविनय अवज्ञा क्या होता है? धरने बैठ गए आप, रोड पे बैठ गए, आपने सरकार की बात नहीं मानी, यही सबने अवज्ञा है। लेकिन आप हिंसा नहीं कर रहे हैं, आप जो लठ नहीं चला रहे, गोली नहीं चला रहे, गोली चलाएँगे तो फिर तो सरकार को मौका मिल जाएगा आपको पीटने का और पूरी पब्लिक ओपिनियन आपके खिलाफ चली जाएगी। तो गांधी जी ने जो छोटे छोटे बिंदुओं से आम जनता की परेशानियों से जुड़े मुद्दे जो उठाए और कहा इसमें हम सरकार की बात नहीं मानेंगे, तो ये आंदोलन आम जनता को उसके पार्टिसिपेशन को बढ़ाने में मदद किया कि ऐसे मुद्दे पे आम जनता पार्टिसिपेट करती है जो उससे सीधे हिस्से जुड़े हों। तो गवर्नमेंट ने 1930 में ही एक प्रेस से रिलेटेड अध्यादेश लागू किया। अध्यादेश के बारे में आप जानते हैं, ऑर्डिनेंस के बारे में, कि वो तभी जारी किया जाता है जब कोई संसद का सत्र ना हो रहा हो या जो भी विधानसभा है, विधानमंडल है, वह आयोजित ना हो रही हो। और 1930 में पुनः सरकार ने वही प्रावधान लागू कर दिए जो 1910 में लागू किए गए, जिन्हें 1921 में वापस लिया गया, 1910 में फिर लागू कर दिए, 1931 में फिर लागू कर दिए। और सरकार ने एक नया कानून बनाया, the Indian press emergency power act, कि ऐसी परिस्थिति है कि प्रेस पर काबू पाना बहुत ज़रूरी है। 1931 यह मुख्यतः डिज़ाइन किया गया था जो सविनय अवज्ञा आंदोलन है उसकी खबरों को बैन करने के लिए, उससे रिलेटेड खबरें इधर से उधर ना पहुँचे जिससे कि और ज़्यादा चिंगारी ना फैले, उन्हें बैन करने के लिए डिज़ाइन किया गया था इसे।
इस एक्ट की देखिए, किसी भी एक्ट में जो एक्ट होता है उसमें दस पंद्रह बीस ही धाराएँ होती हैं, ज़्यादा नहीं होती। आईपीसी को छोड़ करके बाकी जितने एक्ट हैं उनमें ज़्यादा ज़्यादा किसी में दस धाराएँ, किसी में पंद्रह, किसी में बीस, किसी में पच्चीस। पहला उसकी डेफिनेशन होती है, उससे पहला जो है उसमें लॉजिक होता है कि भाई इस एक्ट की आवश्यकता क्यों पड़ी, क्या ऐसी परिस्थितियाँ हैं। उनमें लिखा जाता है ये परिस्थितियाँ विद्यमान हैं, तो इसलिए सरकार को अब समाधान हो गया है कि इस तरह की कानून को अब विधि द्वारा स्थापित सत्ता द्वारा लागू किया जाए, सरकार द्वारा। तो पहली दूसरी में जनरली तीसरी चौथी तक धारा में उसमें उसके डेफिनेशन होती है, परिभाषाएँ होती हैं। फिर बाद में जो है एक्सप्लेनेशंस होते हैं और साथ में जो उस एक्ट का स्कोप है वो लिखा जाता है। फिर कुछ धाराओं में डिफाइन किया जाता है कि इस चीज़ का मतलब क्या होगा, और फिर होगा कि इसके उल्लंघन पर दंड, पीनल्टी, कि क्या सजा होगी, फांसी की सजा होगी, आजीवन कारावास की सजा होगी, क्या होगी, या केवल जुर्माना होगा। ये हर एक एक्ट में होता है, आप किसी भी एक्ट को उठा के देख लें। तो इसकी जो धारा चार थी उसमें नए नए तथ्य जोड़ दिए गए, मतलब 1910 से 1931 में कुछ नई चीजें भी जोड़ दी गई। जैसे मैं फॉर एग्जाम्पल, कानून की भाषा पढ़ना थोड़ा कठिन होता है, मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। इसमें लिख रहा है कि एनी पब्लिकेशन, ऐसा कोई भी पब्लिकेशन यानी किसी भी तरह का जिसमें एनी वर्ड, किसी भी शब्द से या किसी भी साइन से, कौन है, एक सेकंड होल्ड करो, या किसी भी साइन से, साइन मतलब आपने कोई चिन्ह ऐसा बना दिया, मालूम पड़ा आपने वाइसराय की फोटो लगा दी, पीछे एक बैलगाड़ी बना दी, या कोई भी विजिबल रिप्रेजेंटेशन से, कार्टून जैसे कह सकते हैं, जिससे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कोई ऐसा सुझाव मिलता हो, कोई ऐसा निष्कर्ष निकलता हो, कोई ऐसा रूपक बनता हो, रूपक मतलब कि तीसरे आदमी पर रह के बात कही जा रही हो, या ऐसा इंप्लाइड हो, मतलब उसका निहित अर्थ यही निकलता हो। क्या निकलता हो कि किसी व्यक्ति की हत्या कर दी जाए, कहीं बम विस्फोट कर दिया जाए, कहीं कोई हिंसा कर दी जाए, या उसके लिए इंसाइटमेंट हो, भड़काना हो, किसी भी व्यक्ति को सिड्यूस करना हो, सिडक्शन देना तू ऐसा कर दे, हम तेरे लिए ये कर देंगे। अगला इसमें जो धारा लिखी, लिखा कि हिज मैजेस्टी की प्रजा में, यानी कि सम्राट जो ब्रिटेन के हैं उनकी प्रजा जो हिंदुस्तान में है, में आपस में घृणा पैदा करना एक दूसरे के खिलाफ। कैसा फलाने गाँव के तो वैसे ही है, कैसा उन लोगों ने तो एक पर्टिकुलर जाति के बारे में आपने कुछ लिख दिया, या जो भी भारत की न्यायपालिका है उसके बारे में कोई टिप्पणी कर दी, या किसी जो रूलर है, जो शासक है, भले ही वो शासक किसी प्रांत का सही या किसी,
तो खुद चलाए जब तक सही है।
हरिओम जी अपना माइक म्यूट कर लीजिए।
तुम लोग इतने शोर शराबे में कैसे सुन लेते हो हमारी बात को? जहाँ तुम बैठा करो वहाँ प्राय शांति रहा करे, ऐसा सुनिश्चित किया करो। पीछे अगर इतना शोर हो रहा है, हमारे यहाँ संडे में कुछ पीछे मुझे आवाज आने लगी तो मुझे रूम का दरवाजा बंद करना पड़ा, क्योंकि उससे आपकी त-, मेरी तारतम्यता जा रही थी। या आप किसी सरकारी सेवक को धमकाएँ या उसे कोई चोट पहुंचाएँ, मतलब कि बहुत सारी चीजें जो आंदोलन के दौरान की गई और सरकार ने महसूस किया, उन सब बहुत सारी चीजों को अपराध की श्रेणी में डाल दिया। ये चीजें करना अपराध माना जाएगा, इसका प्रकाशन करना। सरकार ने तीन हजार से ज्यादा छोटे बड़े पेपर और प्रिंटिंग मटेरियल इस एक्ट के सहारे जब्त कर लिया कि यह कानूनन विरुद्ध, कानून के खिलाफ है।
और जो ये Press एक्ट था, इसे 1932 में इसमें और एग्जैगरेशन किया गया एक साल बाद। और इसके जो ऑफेंसेज हैं, उनमें क्रिमिनल लाइबिलिटी क्रिएट कर दी गई। अभी तक तो देखो केवल सिक्योरिटी डिपॉजिट की जा रही है, अखबार जब्त किया जा रहा है, लेकिन पीनल एक्शन ऐसा नहीं है कि जो बाद के कुछ सेक्शन में तो जो पढ़ने वाले थे ना, उनके खिलाफ भी कार्रवाई कर दी गई। छापने वाले तो छोड़ो, जिनके घर से वो अखबार मिल रहा था, ये माना गया कि ये लोग जो है वो राजद्रोह कर रहे हैं। तो ऐसे अखबार को रखना भी जुर्म हो गया। और सरकार ने इसलिए 1932 में इसे क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट कर दिया इसमें। मतलब जो आपराधिक कानून है, आप ऐसे समझो जब वो दिल्ली वाला कांड हुआ था 2012 में, उसके बाद 2013 में सरकार ने क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट आया था अभी, जिसमें महिला संबंधी अपराध जो है उनमें रेप की परिभाषा बदली गई, छेड़खानी की परिभाषा बदली गई और बहुत सारी नई नई चीज़ें उसमें शामिल कर दी गई। और उन सामाजिक विचलनों को भी अपराध की श्रेणी में रखा गया। ऐसे ही यहाँ सरकार ने 1932 में बहुत सारी चीज़ों को जो आंदोलन के दौरान दिखी, उन्हें ऑब्जेक्शनेबल चीज़ों में रख दिया गया और अपराध सृजित, उनके करना अब अपराध हो गया। उससे पहले नहीं था। उसके बाद द्वितीय विश्व युद्ध के समय ये चीज़ चलती रही 1945 तक और डिफेंस ऑफ़ इंडिया एक्ट तो कंटिन्यू था ही था। अल्टीमेटली आज़ादी मिलने पर 1947 में ये कहा गया कि जो आज़ाद हिंदुस्तान का संविधान है, उसमें चूँकि अब बोलने की आज़ादी एक फंडामेंटल राइट होगा, एक आधारभूत अधिकार होगा, किसी को बोलने से नहीं रोका जा सकता। तो जो Press इंक्वायरी कमेटी बनाई गई उन्नीस में, इसकी पहली रिकमेंडेशन ये थी कि ये जो 1931 का कानून है, इसे वापस लिया जाए। और उसकी रिकमेंडेशन पर ये कानून वापस लिया गया। भारतीय पेनल कोड की कुछ धाराओं में संशोधन किया गया। क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट में संशोधन किया गया। आज़ादी मिलने पर ही इस एक्ट से मुक्ति मिल पाई। ये पूरी कहानी थी भारत में प्रेस के विकास की। उसके बाद उन्नीस सौ इक्यावन से लेके अब तक प्रसार भारती के गठन तक कई सारे कानून आए हैं, लेकिन इनमें से कोई भी कानून प्रेस को पर रोक लगाने वाला नहीं है, जो रोक उस समय में लगाई गई। क्योंकि डेमोक्रेसी में प्रेस को ये माना जाता है कि वो लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है और लोकतंत्र के तीनों स्तंभ, यानी विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका की कमियों को उजागर करता है और जनता के सामने रखता है। तो घोषित तौर पर वह चौथा स्तंभ लिखित में कहीं नहीं है, लेकिन अघोषित तौर पर यह माना जाता है कि वो हमेशा से एक चौथा स्तंभ रहा है और एक ओपिनियन मेकर रहा है। इसके बाद के जितने भी कानून हैं, वो नियामक प्रकृति के हैं, कंट्रोल करने के नहीं है, रेगुलेट करने वाले। वो जब इस पोर्शन को हम पढ़ेंगे, तभी पढ़ें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि उससे वो आज के लिबरल आइडियाज़ जैसे, वो बहुत सख्त नहीं है। तो ये कहानी थी भारत में प्रेस के विकास की, जो जेम्स अगस्टस हिक्की के जेल खाने से शुरू होकर के, जेल में ही निकाली थी उसने पहली प्रेस, 1947 तक आई। इसमें से प्रतिवर्ष तो नहीं, लेकिन साल दो साल पीछे इक्का दुक्का सवाल ज़रूर आ जाते हैं प्री में, और मेन में जो है प्रेस का विकास पर एक पूरा सवाल आ सकता है। ये आपको क्लियर होना चाहिए। अब जो दूसरा नेक्स्ट टॉपिक है, वो कुछ छोटे छोटे टॉपिक अभी बचे हुए हैं। मेरा प्लान तो था आपको पढ़ाने का बेसिकली चार्टर एक्ट, लेकिन चार्टर एक्ट से पहले कुछ चंद टॉपिक बचे हुए हैं। वो हैं, एक तो है बेसिकली भारतीय राज्यों के प्रति अंग्रेज़ों की नीति।
जी सर।
देखो, एक तो है British policy towards Indian states, है ना। एजुकेशन का अपन ने कर ही लिया, प्रेस हो ही गया, अब क्या बचा है बताओ। एक तो इंडियन स्टेट का मुझे समझ में आ रहा है, भारतीय राज्यों के प्रति अंग्रेज़ों की नीति। और बताओ आप में से कोई? ट्राइबल रिपोर्ट हमने कर ही ली है पहले ही, बताओ।
दूसरा, सामाजिक धार्मिक आंदोलन जो है वो भी बचे हैं अभी, लेकिन वो हम कराएँगे जब आपको कांग्रेस तक पढ़ा देंगे तब, अठारह सौ सत्तावन से लेकर अठारह सौ पिचासी तक के पीरियड को पढ़ा दें तब कराएँगे इसे, तब ज्यादा अच्छे समझ में आएगा। तो एक तो इंडियन स्टेट्स के प्रति नीति, चाहे इसके बाद जो है ट्रेड यूनियन मूवमेंट, लेकिन ट्रेड यूनियन मूवमेंट तो जब अठारह सत्तावन के बाद इस देश का जबरदस्त औद्योगिकरण शुरू हुआ है तब ट्रेड यूनियन मूवमेंट आए हैं बेसिकली, उद्योग धंधे जब विकसित हुए हैं। हाँ, एक है कंपनी की अकाल नीति, द फेमाइन पॉलिसी। दूसरा टॉपिक ये हो गया अकाल नीति। ये दो छोटे टॉपिक और हैं, और कोई हो तो बताओ।
सर सिविल सेवाओं का विकास।
हाँ, ये भी बात सही है बच्चे, good good question, good question. But civil सेवाओं का विकास तो भाई शुरू ही जो है अठारह सौ तिरपन से हुआ है मूल रूप से, उससे
ये तो ये तो चार्टर एक्ट से कनेक्ट हो सकता है सर।
चार्टर एक्ट से अलग ही पढ़ाया जाएगा इसे, ये सही कह रहा है, लेकिन उसे हम पढ़ाएँगे जब 1920 तक आ जाएँगे तब, बल्कि उन्नीस सौ सैंतीस में भी नई सेवा, यूपीएससी का गठन तो बहुत बाद का है ना, 1930 के दशक का है, तो जब 1930 सविनय अवज्ञा पर आ जाएँगे तब उसे पढ़ाएँगे, तभी समझ में आएगा।
जी सर। जी सर।
वो भी एक छोटा है लेकिन वो लेटर पीरियड का है।
ओके सर। जी।
तो खैर अब शुरू करते हैं अंग्रेजों की भारतीय राज्यों के प्रति नीति। ये पोर्शन इसी के साथ अभी होना है। तो देखिए, भारतीय राज्यों के प्रति उनकी जो नीति है वो समय समय पर बदलती रही है। इस नीति के पाँच या छह चरण हैं मोटे मोटे। पहला चरण है 1707 से लेकर के सत्रह सौ सत्तावन या पैंसठ तक मान सकते हैं आप। सत्रह सौ पैंसठ तक आप मान सकते हैं 1707 से, और बहुत सारी किताबों में ये 1740 से सत्रह सौ पैंसठ लिखा हुआ है। ये वो पीरियड है जब कंपनी केवल एक व्यापारिक कंपनी थी और कंपनी भारतीय जो अन्य स्टेट्स थी छोटे मोटे राजे थे, रजवाड़े थे, राजा हैदराबाद का निज़ाम था, मराठे थे, इन सब के साथ बराबरी के लिए झगड़ रही थी। कंपनी का अब झगड़ा केवल इस टाइम केवल बराबरी के लिए था, जब हम भी इनके बराबर पहुँच जाए। फिर सत्रह से लेके 1813 तक की जो पॉलिसी है, हेस्टिंग्स के आने तक, ये पॉलिसी कही जाती है कंपनी की रिंग फेंस की नीति। रिंग फेंस का मतलब होता है बफर स्टेट बनाना। कंपनी अपने एरिया को एक्सपेंड तो कर रही थी, लेकिन उसके साथ साथ जगह जगह पे उसने बचाव के लिए बीच में उन एरियाज पर हमला ना करके या उनका विलय ना करके उनको केवल बफर स्टेट की तरफ़ रखा। इसी को, इसी पॉलिसी, इसी को कहते हैं बफर स्टेट की नीति या पॉलिसी ऑफ़ रिंग फेंस। सत्रह से 1813 या 1820 तक। तीसरी जो पॉलिसी है कंपनी की, तीसरे चरण में, हम तीनों तीसरा चरण कंप्लीट कर चुके हैं पढ़ाने में भी अपने में, वो है policy of subordinate isolation. Subordinate isolation का मतलब ये होता है कि अब कंपनी न तो बराबरी के लिए झगड़ रही और न ही कोई बफर स्टेट बना रही है जो कंपनी को कोई डर हो। अब कंपनी पूरी तरह से सर्वोच्च सत्ता बन चुकी है, पैरामाउंटसी हो चुकी है, सर्वोच्च सत्ता कंपनी की है और जो इंडियन स्टेट है वो उसके सबॉर्डिनेट है और आइसोलेशन में मतलब कि उनसे हम कोई बहुत मतलब नहीं रखेंगे, बस इतना है कि मौका पड़ने पर उन्हें हड़प जाएँगे या मौका पड़ने पर उन पर कब्जा कर लेंगे। सबॉर्डिनेट आइसोलेशन, जब चूँकि हम उन पर कब्जा कर लेंगे या उन्हें हमेशा भय बना रहेगा, चाहे वो सब्सिडरी अलायंस के थ्रू हो या वो विलय की नीति, व्यपगत की नीति के तहत हो, लैप्स की नीति के तहत हो, या वो हमला करने की नीति के तहत हो, तो वो आइसोलेशन में ही रहेंगे। दिस पॉलिसी पीरियड इसे कहते हैं 1813 से अठारह सत्तावन तक, हेस्टिंग के पीरियड से लेकर के और डलहौजी के पीरियड तक। यह है पॉलिसी ऑफ सबॉर्डिनेट आइसोलेशन। हमारे सबॉर्डिनेट के रूप में रहेंगे लेकिन आइसोलेटेड। सत्तावन के गदर में अंग्रेजों का साथ दिया इन्होंने, नेटिव रूलर्स ने सबसे ज्यादा, जितने भी नेटिव रूलर्स थे इन्होंने सबसे ज्यादा अंग्रेजों का साथ दिया। तो अब सबॉर्डिनेट आइसोलेशन के बजाय नई नीति हो गई अठारह सत्तावन से लेके और वो 1930-35 तक चलती रही लगातार। वो थी सबॉर्डिनेट यूनियन की। और सबॉर्डिनेट यूनियन का मतलब ये कि रहेंगे तो हमारे सबॉर्डिनेट ही, लेकिन हम इनसे यूनियन रखेंगे क्योंकि हमारे और इनके हित एक जैसे हैं। अंग्रेज भी ये चाहते थे कि हमारी सत्ता बनी रहे और भारतीय राजा जो थे, रजवाड़े जो थे, वो भी चाहते थे कि हमारी सत्ता बनी रहे, कहीं से कहीं तक जो है हमारी सत्ता को कोई चुनौती ना मिले।
और अंग्रेज़ों का यह भी कहना था, इसी पॉलिसी को, जो सबॉर्डिनेट यूनियन की पॉलिसी है, इसी पॉलिसी को break water in storm policy भी कहा जाता है। Break water in storm, break water कहते हैं बेसिकली बाँध को और स्टॉर्म कहते हैं तूफ़ान को। तो समुद्र में एक तरह से या नदी में बाँध बनाने की नीति, जिससे कि अठारह सत्तावन जैसे अगर तूफ़ान अगर आ जाए तो ये हमारी राजे रजवाड़े बाँध की तरह इसमें मदद कर सकते तो अगर कहीं आता है break water in storm policy तो वो यही है अठारह सत्तावन से उन्नीस सौ पैंतीस तक। और उसके इसी पीरियड में लास्ट में आकर के चैम्बर ऑफ़ प्रिंसेस का गठन किया गया। वो मैं डिटेल में आपको समझाऊँगा किन परिस्थितियों में किया गया और क्यों किया गया। और उसके बाद लास्ट में 1935 से 1947 के बीच में फिर इक्वल फेडरेशन की नीति आती है कंपनी तो ब्रिटिश सत्ता की, कि अब उन्हें इक्वलिटी के आधार पर ट्रीट करना था और क्रिप्स मिशन, कैबिनेट मिशन और माउंटबेटन प्लान में तीनों में उनके प्रतिनिधि मंडल को बुलाया भी गया, उनके रिप्रेजेंटेशन भी लिए गए कि भारतीय स्टेट की स्वतंत्रता मिलने की स्थिति में क्या स्थिति होगी भारतीय राजाओं। मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ कि 1920 के आसपास, यानी या 1931 के आसपास क्या स्थिति थी। आप समझो कि अंग्रेज़ों के पास लगभग हिंदुस्तान का 60 परसेंट एरिया था, अट्ठावन पॉइंट टू परसेंट एरिया, नोट कर लीजिएगा इसे। अगर हम लें अठारह सत्तावन से उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच में, तो आइडियल जो हमें आंकड़ा मिलता है उन्नीस सौ इकतीस का मिलता है जनगणना का। और उसमें यह था कि अंग्रेज़ों के पास जो एरिया है वो लगभग अट्ठावन पॉइंट टू परसेंट है पूरे देश का। और जो अगर हम स्क्वायर माइल में देखें उसे, तो आठ लाख अठारह हजार स्क्वायर माइल था। लेकिन आबादी 75.8 परसेंट आबादी थी देश की, जो ब्रिटिश इंडिया का हिस्सा था, जिसे अंग्रेज़ों ने या तो कह लो रिंग फेंस की नीति कह लो, सॉरी, या तो जैसे कह लो वेलेजली की सब्सिडरी अलायंस की नीति कह लो, या डॉक्ट्राइन ऑफ़ लैप्स कह लो, कोई भी नीति हो या हमला करने की नीति हो, अंग्रेज़ों ने या तो बंदूक के बल पे या अपनी नीतियों के बल पे जिसे जीता था।
लेकिन अट्ठावन पॉइंट टू प्रतिशत हिस्से, लगभग मोटा मोटा साठ मान सकते हैं, में देश की पिचहत्तर पॉइंट आठ यानी लगभग छिहत्तर परसेंट आबादी रहती थी। भारतीय रजवाड़ों के पास जो एरिया था वो था छह लाख नब्बे हज़ार स्क्वायर मील। बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, आठ लाख अठारह हज़ार था अंग्रेज़ों के पास केवल, और भारतीयों के पास जो था वो था छह लाख नब्बे हज़ार। क्योंकि मोटा मोटा आप ये जान लो कि अंग्रेज़ों ने अठारह सौ सत्तावन के बाद कोई कब्जा नहीं किया। 1990 साल उन्नीस सौ सैंतालीस तक उन्होंने किसी रियासत को नहीं कब्जाया, क्योंकि वो जान चुके थे अब तो break water and storm policy पे चल रहा है, ये तो हमारी मदद करेंगे अगर तूफ़ान आएगा, नदी में अगर बाढ़ आएगी तो ये बंधे की तरह हमारी मदद करेंगे बाढ़ को रोकने में। राजाओं के पास जो हिस्सा था वो छह लाख नब्बे हज़ार स्क्वायर मील का था, जो पूरे देश का लगभग इकतालीस पॉइंट सात प्रतिशत था, फोर्टी वन पॉइंट सेवन, लगभग बयालीस प्रतिशत मान लें आप इसे। और आबादी इसकी जो थी, अब देखिए दोनों की आबादी देखिए, इसकी आबादी पूरे भारत का केवल तेईस प्रतिशत थी, twenty third percent, one fourth of the आबादी, वन फोर्थ से भी कम। और अगर हम इसे संख्या में लें तो 1931 की जनगणना के अनुसार 25 करोड़ पैंसठ लाख लोग ब्रिटिश इंडिया में रहा करते थे और लगभग 8 करोड़ लोग नेटिव रूलर्स की रियासतों में रहा करते थे। गांधी जी अक्सर भाषणों में कहा करते थे कि 33 करोड़ हिंदुस्तानी, तो 25 और 8 कितना हो गया, आठ पांच तेरह, तैतीस करोड़ ही हो गए, बिल्कुल सही है। आज तो देश की पॉपुलेशन डेढ़ सौ करोड़ के ऊपर पहुँच रही है। अंग्रेज़ों ने अठारह सौ सत्तावन के बाद एक क्लियर कट नीति बना ली थी कि हमें, देखिए मैं आपको बताऊँ, लॉर्ड कैनिंग ने 1860 में ये लिखा तत्कालीन सेक्रेटरी ऑफ़ स्टेट को कि अगर हम पूरे हिंदुस्तान पर कब्जा करके उसे ज़िले में बदल दें, जिला मतलब डिस्ट्रिक्ट में, जैसे आपका अलीगढ़ जिला है, मथुरा जिला है, हर एक को सूबे में बदलें और सूबे को जिलों में डिवाइड कर दें, तो हो सकता है कि हमारा जो एम्पायर है पचास साल चले, विद्रोह हो जाए कुछ। लेकिन अगर हम ये जो नेटिव रूलर्स हैं, देशी राजा हैं, इन्हें बना के रखेंगे और इन्हें कोई पॉलिटिकल पावर ना दें, लेकिन इनकी राजगद्दी को बचा के रखें, इन्हें महल देते रहें, आराम से इनकी ज़िंदगी गुजरती रहे, तो हम हिंदुस्तान में तब तक बने रह सकते हैं जब तक हम चाहें, या जब तक हमारी मिलिट्री सुप्रीमेसी बनी हुई है। तो हमारे लिए फ़ायदे का सौदा यह है कि हम नेटिव रूलर्स को अब किसी भी सूरत में खत्म ना करें। और इसी सबको बनाए रखने के लिए अंग्रेज़ों ने अठारह सौ सत्तावन के बाद 1861 में ही इन राजाओं के लिए एक नई व्यवस्था कर दी तोपों की सलामी की। व्यवस्था ये थी कि इंग्लैंड के राजा और रानी को तो 101 तोपों की सलामी मिलती थी। कोई अगर त्योहार है तो 31 तोपों की, लेकिन राजाओं के लिए उन्होंने तय कर दिया कि मैक्सिमम ये सलामी 21 तोपों की हो सकती थी। पूरे हिंदुस्तान में पाँच ऐसे बड़े राज्य थे जिनके राजाओं को 21 तोपों की सलामी मिलती थी। छह ऐसे थे जिन्हें 19 तोपों की सलामी मिलती थी। बारह ऐसे थे जिन्हें सत्रह तोपों की सलामी मिलती थी। और बहुत सारे ऐसे थे जिन्हें तेरह, ग्यारह या नौ तोपों की सलामी मिलती। भारतीय राजाओं का आगामी 1861 के बाद के 50-60 साल इसी बात में उनको बड़ा वो रही, जैसे कहना चाहिए, बड़े इस बात के प्रति बड़े सजग रहा करते थे कि उन्हें कितने तोपों की सलामी मिल रही है और कहीं उनकी तोपों की सलामी कम ना हो जाए। यह उनके राजाओं के बीच उनका वर्चस्व कि कौन बड़ा राजा है, कौन छोटा राजा और उनकी राजनीतिक प्रतिष्ठा को तय करती थी। भारतीय राजा जिन चीज़ों पर सबसे ज़्यादा गर्व करते थे, वो उनके महल के आभूषण और हरम नहीं हुआ करते थे, बल्कि तोपों की सलामी हुआ करती थी। ये बेसिकली उनकी संप्रभुता की प्रतीक थी। उन्हें ये लगता था कि इन तोपों के माध्यम से ब्रिटिश राज उन्हें सल्यूट कर रहा है। जब राजा दिल्ली में आते थे तो रेलवे स्टेशन पर अधिकृत तोपें लग जाती थी। नई दिल्ली जो रेलवे स्टेशन है, पुरानी दिल्ली रेलवे स्टेशन, नई दिल्ली तो बहुत बाद में बना है। तो राजा बच्चों की तरह इस पर मोहित हो जाया करते थे। और ये स्थिति थी कि अगर राजा राजा की ट्रेन वहाँ आ गई है और संडे के दिन ये नियम था कि संडे के दिन तोपों की सलामी नहीं होगी, और खुदा न खास्ता अगर राजा साहब की ट्रेन संडे के दिन वहाँ पहुँच गई तो वो फिर संडे पूरे दिन ट्रेन में ही रहा करते थे, उतरते नहीं थे ट्रेन से, मंडे को ही उतरते थे ताकि उन्हें तोपों की सलामी मिल सके।
क्या कहना भाई आप लोगों का? तोपों की सलामी के सिस्टम बढ़िया था उनका या नहीं?
सर जो हमारे सीडीएस खत्म हुए हैं सर मतलब उन्हें भी तो तोपों की सलामी दी गई थी इस टाइम में।
हाँ वो तो मिलिट्री ऑनर है। वो मिलिट्री ऑनर तो हमेशा से मिलिट्री के जनरल्स को दिया ही जाता है।
Okay sir.
ये तो अंग्रेज़ों ने जब प्रेसिडेंसी आर्मी बनाई थी और उसके बाद जब इंडियन आर्मी बनी, प्रेसिडेंसी तीनों आर्मियों को मिला करके, मैं किसी दिन पढ़ा दूँगा आपको तीनों प्रेसिडेंसी आर्मी, ये भी एक छोटा, ये भी एक टॉपिक है, इसे भी बता दूँगा। बॉम्बे, मद्रास और कलकत्ता प्रेसिडेंसी आर्मी को मिला करके जब तीनों आर्मी बनाई गई, जिसने बनाया उसी को फादर ऑफ़ इंडियन आर्मी भी कहा जाता है, वो व्यवस्था थी। लेकिन सवाल ये कि ये व्यवस्था तो राजाओं को भी एक्सटेंड कर दी गई ना, ये तो मिलिट्री के जनरल्स को तो पहले से ही थी। तो सीडीएस तो मिलिट्री जनरल थे ना, ये व्यवस्था तो राजाओं को कर दी गई अठारह सौ इकसठ में, जो आज़ादी के, आज़ादी पर जाके खत्म हुई उन्नीस सौ सैंतालीस। बाकी डिटेल तो मैं आपको अगले लेक्चर में बताऊँगा, जो ये कंपनी की पॉलिसियाँ थी, कंपनी की जो पाँच पॉलिसियाँ थी और बाद में पॉलिसी तो ब्रिटिश सत्ता की रही दो पॉलिसी। तोपों की सलामी की व्यवस्था जो है उनके द्वारा इसीलिए की गई थी ताकि ब्रिटिश सत्ता और दोनों के इंटरेस्ट बिल्कुल एक से थे, दोनों ही देश पर राज करना चाहते थे, वो बड़े हिस्से पर वो छोटे हिस्से पर, और इसी के तहत उन्हें सम्मान दिया जाता था इस तरह से। इवन सम्मान ये भी था कि जब कोई नेटिव रूलर वाइसराय से मिलने जाएगा तो जो आज का राष्ट्रपति भवन है, जिसे पहले वाइसराय हाउस कहा जाता था, और तो वहाँ भी तोपों की सलामी दी जाती थी। जब मिलने जाते थे राजा तब उन्हें बाहर से तोपें दागी जाती थी। और भारतीय राजाओं में इस बात का बड़ा कंपटीशन था कि, और बल्कि इस बात का भी वो लगता था कि किसे कितनी तोपों की सलामी दी जाए, कहीं ऐसा ना हो कि मेरा राज्य उसके राज्य से बड़ा है और मुझे कम तोपों की सलामी मिले। तो अठारह सौ इकसठ में तोपों की सलामी वाली प्रथा ऐसी चली कि बाद में वो गांव-गांव में भी फैल गई और गाँव में भी लोग कहते कि भाई ये बड़े आदमी है ना, तोपों की सलामी दे दी जाए। आदमी के बड़े होने की साइकोलॉजी और तोपों की सलामी की साइकोलॉजी को मिक्स कर दिया गया। यानी बड़े होने की पहचान क्या है? अगर उसे तोपों की सलामी मिल रही है तो वो बड़ा। ये एक तरह की जिसे कहना चाहिए मनोवैज्ञानिक धारणा समाज में बना दी गई।
सर सर शादियों में भी तो सर बंदूक की सलामी दी जाती है सर। शादी वादी होती है तो।
अरे वो तो उसे बंदूक की सलामी नहीं कहते, उससे कहते हैं celebratory firing. Celebrate celebratory firing, हर्ष फायरिंग, जिस पर हाई कोर्ट ने लगा दी रोक। अब अगर कोई करेगा तो उसका लाइसेंस भी कैंसिल हो जाएगा, मर्डर में चला जाएगा, जेल। वो नहीं, अब तो खत्म कर दी वो तो। पिछले दस साल पहले हुआ करती थी, बारह साल पहले खूब होती थी फायरिंग, अब नहीं होती। अब तो सेलिब्रेटरी फायरिंग का पूरी तरह से रोक है।
सर बहुत लोग तो सेलिब्रेटर में बलि चढ़ गए धोखे से।
उसमें कई बार दूल्हा भी चढ़ गया,
हाँ सर।
तभी वो रोक लगी थी। पहले लोग हथियारों का प्रदर्शन करते थे। मैं, वो दूसरी चीज़ है। मैं तोपों की सलामी की बात कर रहा हूँ।
हेलो।
हाँ बताओ।
अ, सर जैसे कि अ, कोई पुलिस डिपार्टमेंट में न्यू जो ऑफिसर्स वगैरह आते हैं सर उनको भी दी जाती है ना ये वाली सलामी?
ये किसी को नहीं दी जाती लोकतंत्र में। केवल आर्मी के जनरल्स को दी जाती है बस।
Okay sir.
तो तोपों की सलामी बाद में वारंट ऑफ़ प्रेसिडेंस बन गया है, उसमें बेसिकली वो होती है, जो है परेड होती है, या परेड का निरीक्षण किया जाता है बस। ये अंग्रेज़ी पीरियड की चीज़ें हैं, इन्हें ये माना गया मैक्सिमम नेटिव रूलर्स को जो तोपों की सलामी दी जाती थी और उनमें जो आपस में जंग होती थी उस तोपों की सलामी को लेकर के और उसे प्रतिष्ठा का प्रश्न बना करके चीज़ें होती थी। तो बाद में जिस तरह से टाइटल्स खत्म किए गए संविधान मिलने पर मैक्सिमम जगह पर तोपों की सलामी भी खत्म कर दी गई।
सर मतलब कि जो कंसेप्ट था तोपों की सलामी वाला वो सिग्निफाई करता था नेटिव रूलर्स की पावर और पोजीशन को ब्रिटिश रूल में एडमिनिस्ट्रेशन में।
हाँ ये बस बस बस, यही है। यही है कि इक्कीस तोपों की सलामी है तो बड़ा है और नौ तोपों की सलामी है तो छोटा है। अगली जो मीटिंग होगी उसको मैं आपको कुछ मज़ेदार किस्से भी सुनाऊँगा कि कैसे 21 तोपों की सलामी और नौ तोपों की सलामी वाले में झगड़े हुआ करते थे और लोग किस तरह से बिहेव करा करते थे। इसीलिए जब आज़ादी का आंदोलन चला तो कांग्रेस के जो घोषणा पत्र थे या कांग्रेस का जो अपना मोटो था, घोषणा पत्र तो नहीं कहेंगे, उस जमाने में कांग्रेस की बैठक ही हुआ करती थी। गांधी जी के जो एजेंडे थे उनमें से ये तोपों की सलामी खत्म करना भी कांग्रेस के एक एजेंडों में था।
इसलिए अब देखिए, अब तो भाई, अब तो इक्वालिटी इस लेवल पे आ गई है कि सरकार ने लाल और नीली बत्ती खत्म कर दी। आप तोपों की सलामी की बात कर रहे हैं। अब तो केवल इमरजेंसी जो सर्विसेज़ है, उनमें केवल लाल और नीली बत्ती का उपयोग होता है। एंबुलेंस है या पुलिस है या मिलिट्री है, बाकी कहाँ यूज़ होता है? ये तो बेसिकली इन्हें कहते हैं रेलिक्स ऑफ़ इंपीरियलिज्म सामंतवादी व्यवस्था के अवशेष हैं जो साम्राज्यवादी व्यवस्था थी, जो भारत के सामंतवाद से मिलकर जिसने अपना वर्ष स्वरूप अपना लिया था। इसीलिए आज भी गाँव में प्रचलित है ना कि साहब वो बड़े आदमी होने तो तोपों की सलामी दो। अब मज़ाक के रूप में प्रचलित है वो। अब भी अब थोड़ा बहुत प्रचलित होगा, पहले तो बहुत प्रचलित थी ये चीज़ें। अब भी कभी कभार आप गाँव में सुन सकते हैं इन चीज़ों को। शहर में तो ये बात नहीं कही जाती है। सुना है किसी ने? नहीं सुना?
सर सुना है सर इस पे एक मूवी भी आई थी शायद कोई कॉमेडी की।
हम्म।
उसका टाइटल ही
सर व्हाट्सएप पे ज़्यादा चलता है सर मैसेज में व्हाट्सएप पे ज़्यादा चलता है सर ये।
अच्छा।
ये ये वाला जो डायलॉग है सर इक्कीस तोपों की सलामी वाला।
क्या?
हाँ सर बाबा बताए थे गाँव में हमारे सर।
क्या बताते थे?
सर वो है चल उनमें कोई आपस में बात करते ना जो गेम मतलब वो होता बैठने का गाँव में चौपाल होती थी वहाँ वैसी बात है कि तुम्हें सलामी दी जाएगी कि तो अच्छा काम किया तुमने ऐसा सर आपस में कमेंट करते थे वो लोग जब हम छोटे थे जब।
हम्म। अरे मैं आपको बता रही के छतारी नवाब मेरे ख्याल से शायद ग्यारह सलूट की सलामी मिलती थी या बाईस बारह तेरह की थी। छतारी नवाब की तो बहुत
सर ये बहुत फ़ेमस डायलॉग है सर। मतलब सर छतारी के नवाब का बहुत फ़ेमस डायलॉग है ये।
छतारी नवाब क्या? उनको तो उन्हें सोपों की सलामी दी जाती थी, रामपुर के नवाब को दी जाती थी। राम के रामपुर के नवाब की तो अपनी रेलगाड़ी थी अलग।
जी सर जो छतारी वाले नवाब उस उनका पर्सनल रेलवे स्टेशन भी था।
हाँ बिल्कुल होगा भाई वो तो।
अभी कुछ दिन पहले सर उसका सेल के लिए उनके परिवार में कुछ चल रहा था तो न्यूज़पेपर में आया था।
हम्म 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 क्योंकि छतारी के जो नवाब थे उन्होंने एएमयू के बढ़ाने में बड़ा पैसा दिया था। तो इसलिए छतारी के नवाब को आजीवन ट्रेजरार का पद दिया गया था एएमयू में। ये आजीवन कोषाध्यक्ष रहेंगे मतलब जब तक एएमयू रहेगी तब तक एएम इन्हीं के परिवार का व्यक्ति कोषाध्यक्ष रहेगा।
तो राजे रजवाड़ाओं की तो वाड़ों की तो यही स्थिति थी अंग्रेज़ी पीरियड में। के पीरियड में आया थोड़ा बहुत। कर्जन ने इनके यूरोप जाने पे भी रोक लगा दी थी कि यूरोप की लिमिटेड ट्रिप करेंगे। नहीं, राजा पहले यूरोप घूमा करते थे खूब। तो चलो, कितनी देर हो गई?